अस्सलाम वालेकुम बच्चों। चलिए phool mala nazm की तशरीह करते हैं। इसके तीन अशार की तशरीह हम phool mala part one में कर चुके हैं, उसको जाके आप वहाँ से देख सकते हैं उस वीडियो से। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप सब भी अपनी अपनी किताब सामने रखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। मैं शेर पढ़ती जाऊंगी और उसकी तशरीह करती जाऊंगी। शुरू करते हैं। नक़्ल यूरोप का मुनासिब है मगर याद रहे, नक़्ल यूरोप का, नक़्ल यूरोप के मुनासिब है मगर याद रहे, ख़ाक में गैरत कौमी न मिलाना हरगिज़। इसमें शायर कहते हैं कि अपने आप को उतना ही बदलो कि तुम्हारे इस बदलाव से तुम्हारी और तुम्हारे कौम की गैरत मिट्टी में ना मिले। ए मेरी माँ और बहनों, तुम हमारे कौम का असल सरमाया हो, हमारी गैरत हो, ख़ुद को नुमाइश का पैकर न बनाओ। ख़ुद जो करते हैं ज़माने की रविश को बदनाम, ख़ुद जो करते हैं ज़माने की रविश को बदनाम, साथ देता नहीं ऐसों का ज़माना हरगिज़। जो तुमसे आकर ये कहते हैं कि ये ज़माना ही ख़राब है, तो याद रखना कि जो लोग ज़माने को बदनाम करते हैं तो ज़माना भी ऐसे बेगैरत लोगों का साथ नहीं देता। ख़ुद परस्ती को लक़ब देते हैं आज़ादी का, ख़ुद परस्ती को लक़ब देते हैं आज़ादी का, ऐसे अखलाक पे ईमान न लाना हरगिज़। गलत राह रवी ख़ुद परस्ती को जो आज़ादी का नाम देकर जीते हैं और तुम्हें भी खुद गर्जी का सबक पढ़ाते हैं, तो ऐसे लोगों से बच कर रहना ही अच्छा है। आज़ादी से जीने का मतलब ये नहीं कि हम अपनी हिंदुस्तानी तहज़ीब को भूल जाएं और वहाँ की बेपर्दगी को इख्तियार कर लें। रंग और रोगन तुम्हें यूरोप का मुबारक, लेकिन कौम का नक्श न चेहरे से मिटाना हरगिज़। बिलाशुबा यूरोप के फैशन को अपनाओ, लेकिन तुम्हारी हस्ती से, तुम्हारे चेहरे से तुम्हारी तहज़ीब झलकनी चाहिए। आगे है, जो बनाते हैं नुमाइश का खिलौना तुमको, जो बनाते हैं नुमाइश का खिलौना तुमको, उनकी खातिर से ये ज़िल्लत ना उठाना हरगिज़। ऐसे लोगों के लिए ख़ुद को क्यों बदलना, ऐसे लोगों के लिए ख़ुद को क्यों बदलना जिनके लिए तुम महज़ एक नुमाइश का उंसुर हो। रुख से पर्दे को हटाया तो बहुत खूब किया, रुख से पर्दे को हटाया तो बहुत खूब किया, पर्दे शर्म को दिल से ना उठाना हरगिज़। शायर कहते हैं कि ख़ुद को तुमने पर्दे के बंधन से आज़ाद किया तो बहुत खूब किया, लेकिन इस तहज़ीब ने, इस धरती ने इस तहज़ीब ने, इस धरती ने जो हया का ज़ेवर तुम्हें बख्शा है, उसकी हिफाजत करना तुम्हारा फ़र्ज़ है। तुमको बख्शा है जो कुदरत ने हया का ज़ेवर, मोल इसका नहीं कारून का ख़जाना हरगिज़। हया और शर्म का ज़ेवर ये एक ऐसी दौलत है जो अनमोल है, दुनिया का कोई ख़जाना इसका मुकाबला नहीं कर सकती। दिल तुम्हारा है वफ़ाओं की परस्तिश के लिए, दिल तुम्हारा है वफ़ाओं की परस्तिश के लिए, इस मोहब्बत के शिवाले को न ढाना हरगिज़। और तुम्हारा दिल मोहब्बत का मंदिर है और तुम उस मंदिर की वफ़ा की देवी हो। पूजने के लिए मंदिर है जो आज़ादी का, इसको तफरीह का मरकज़ न बनाना हरगिज़। और इस मंदिर को तफरीह और दिल लगी का मरकज़ बनाकर इसकी तौहीन न करना। नक़द अखलाक का हम नल की तरह हार चुके, तुम हो दमनियत ये दौलत न लुटाना हरगिज़। ये शेर तलमी का शेर है। तलमी क्या होती है इसको हम आइंदा समझेंगे। राजा नल, जिसने ऐशो इशरत में पड़कर अपना सारा सरमाया, तमाम दौलत को जुए में लुटा दिया, उसी राजा नल की तरह हमारे कौम के मर्दों ने अपने किरदार को तार तार कर दिया। लेकिन तुम रानी दमयंती हो, जिसके ऊँचे किरदार, वफा और मोहब्बत ने राजा नल को बदलने पर मजबूर कर दिया। इसी तरह तुम भी अपने किरदार और वफा का दामन हाथ से छूटने न देना। खाक में दफन है मज़हब के पुराने पाखंड, तुम ये सोते हुए फितने न जगाना हरगिज़। मज़हब के नाम पर जो लड़ते और मरते हैं, तुम्हें इस फितने से बचकर रहना है, क्योंकि ये मर्दों का रचाया हुआ ऐसा पाखंड है जिसमें पूरी कौम की कौम तबाह व बर्बाद हो जाती है। अपने बच्चों की खबर कौम के मर्दों को नहीं, ये हैं मासूम, इन्हें भूल न जाना हरगिज़। इन झूठ और फरेब से ऊपर खुदा ने तुम्हारे कांधे पर आने वाली नस्ल की अखलाकी अक़दार की ज़िम्मेदारी दी है। बस तुम्हें ये काम पूरी मोहब्बत और लगन से करते जाना है। उनकी तालीम का मकतब है तुम्हारा जानू, पास मर्दों के नहीं उनका ठिकाना हरगिज़। और इनकी पहली दरसगाह तुम्हारी गोद है। यह अज़ीम शर्फ खुदा ने मर्दों को नसीब नहीं की। कागज़ी फूल विलायत के दिखाकर इनको देश के बाग से नफ़रत न दिलाना हरगिज़। इसलिए तुम्हारा ये अव्वलीन फ़र्ज़ है कि तुम इन मासूम और फूल से कोमल मन में अपने देश के तईं, यानी अपने देश के प्रति प्यार और मोहब्बत को भरो। इन्हें विलायत के सपने न दिखाकर अपने मोहब्बत से कर, अपने वतन से मोहब्बत करना सिखाना तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। नगमे कौम की ले जिसमें समा ही न सके, राग ऐसा कोई इनको न सिखाना हरगिज़। और इनके अंदर हुब्बुल वतनी का जज्बा बेदार करना तुम्हारा फ़र्ज़ है। तुम्हारी लोरी में कौमी तराने का धुन शामिल होना चाहिए, ताकि बच्चे के अंदर अपने देश के प्रति प्यार पैदा हो और वो इसी देश में रहकर अब कुछ ऐसा काम करे जिससे उनके देश का नाम रोशन हो। इसके बाद है, परवरिश कौम के दामन में तुम्हारे होगी, याद इस फ़र्ज़ की दिल से ना भुलाना हरगिज़। और इस कौम का सारा दारोमदार तुम्हारी परवरिश पर ही मुनहसर है। गो बुज़ुर्गों में तुम्हारे नहीं उस वक्त का रंग, इन ज़ईफ़ों को न हंस हंस के रुलाना हरगिज़। बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करना, उनका सम्मान करना हमारी तहज़ीब हमें सिखाती है। होगा परले जो गिरा आँख से इनकी आँसू, बचपने से न ये तूफ़ान उठाना हरगिज़। होगा परले जो गिरा आँख से इनकी आँसू, बचपने से न ये तूफ़ान उठाना हरगिज़। अगर हमारी तहज़ीब में घर का बुज़ुर्ग भगवान के समान होता है, अगर उनके दिल को ठेस पहुँची तो वो घर कभी खुशहाल नहीं रह सकता। अपने बच्चों को बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करना सिखाओ। हम तुम्हें भूल गए इसकी सज़ा पाते हैं, हम तुम्हें भूल गए इसकी सज़ा पाते हैं, तुम ज़रा अपने तईं भूल न जाना हरगिज़। अगर आज हमने अपनी तहज़ीब व सकाफ़त को नहीं बचाया तो कल हमारे ये बच्चे भी हमारी इज़्ज़त नहीं करेंगे और इसमें इनका कोई कसूर न होगा, क्योंकि आज अगर हमने इन्हें यूरोप की तहज़ीब में ढालेंगे, क्योंकि अगर आज हम इन्हें यूरोप की तहज़ीब में ढालेंगे तो फिर उनके अंदर अपने कौम के तईं कोई जज्बा, कोई हमदर्दी नहीं होगी। यहाँ की ज़ुबान की शीरीनी शीरीनी से ये बिल्कुल अनजान होंगे। इसलिए किसके दिल में है वफ़ा, किसकी ज़ुबां में तासीर, किसके दिल में है वफ़ा, किसकी ज़ुबां में तासीर, न सुना है न सुनोगी ये फ़साना हरगिज़। इसलिए ए मेरी माँ और बहनों, आने वाली नस्लों की अखलाकी अक़दार के लिए तुम्हें ख़ुद को अपनी तहज़ीब में ढालना होगा, वरना जिस तरह से तुम आज अपने बुज़ुर्गों की अपने बुज़ुर्गों की सोच, लिबास अतवार को दकियानूसी नाम देकर उन पर हंसती हो तो कल तुम्हारी आने वाली नस्ल तुम पर हंसेगी। उनके अखलाकी अक़दार को संवारना है तो हमें अपने आज को सुधारने की ज़रूरत है। और आखिर में, प्यार, वफ़ा, हुब्बुल वतनी के जज्बे से महकते हुए फूलों को हिंदुस्तानी तहज़ीब की डोरी में पिरो कर जब एक माला तैयार करेंगे तो वो माला असल में फूल माला कहलाएगी, जो हमारे देश की इज़्ज़त और गैरत का निशान होगी। उम्मीद करती हूँ कि ये तशरीह आपको समझ में आ गई होगी। शुक्रिया। जाने से पहले इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।